नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे फिल्म Chamkila या Amar Singh Chamkila के बारे में और ये फिल्म सीधे Netflix पे रिलीज हुई है। इसके डायरेक्टर हैं Imtiaz Ali, हालांकि प्रोडक्शन और राइटिंग में भी इनका योगदान है। और दोस्तों Review की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज़ और मूवीज़ के Review के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और दोस्तों ये एक बायोग्राफिकल फिल्म है। ये फिल्म है Amar Singh Chamkila के बारे में। Amar Singh Chamkila एक लीजेंडरी सिंगर थे पंजाब के, जिन्होंने केवल 27 साल की आयु में वो शोहरत हासिल की जो किसी भी कलाकार के लिए एक सपना होता है। हालांकि Chamkila का जीवन कंट्रोवर्सी से भी घिरा रहा और बाद में उनकी हत्या कर दी गई, उनकी पत्नी की भी हत्या कर दी गई। तो ये जो कहानी है ये गरीब परिवार में जन्मे धनी राम की कहानी है, जो कि Amar Singh Chamkila बना और उसने ऐसे ऐसे गाने गाए जो जनता के दिलो दिमाग पर छा गए। देश विदेश में उनकी परफॉर्मेंसेज हुई और उनके रिकॉर्ड्स की बिक्री ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। तो यही कहानी हम यहाँ देखते हैं। तो दोस्तों ये जो फिल्म है इसमें Chamkila के बारे में, Chamkila के गानों के बारे में बहुत सारी चीज़ें आप देखते हैं। और इस फिल्म के बाद एक विवाद ये हो सकता है कि गानों में अश्लीलता होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, गंदगी क्या है। लेकिन यहाँ साथ ही आपको सोसाइटी की हिपोक्रेसी भी दिखती है कि एक तरफ कुछ लोग हैं जो Chamkila को अश्लील गाने गाने से मना करते हैं, उस पर रोक लगाने की कोशिश करते हैं, उस पर दबाव डालते हैं, लेकिन इसी सोसाइटी ने Chamkila को स्टार ही नहीं सुपरस्टार बना दिया है। इसी सोसाइटी में इसके गाने इतने पॉपुलर हैं और इसके गाने के जो रिकॉर्ड्स हैं, जो कैसेट्स हैं, वो धुआंधार बिक रहे हैं। तो एक तरफ मासेज जो है वो एक चीज़ को बहुत पसंद कर रही है और कुछ लोग हैं जो इसको नापसंद भी कर रहे हैं। तो ये चीज़ आप देखते हैं। हालांकि Chamkila जो थे वो मासेस के कलाकार थे, वो जनता के कलाकार थे और जनता की डिमांड को उन्होंने कभी इग्नोर नहीं किया और इसके बाद भी वो गाते रहे, तमाम दबावों के बाद भी, तमाम तरह की चेतावनियों के बाद भी। तो दोस्तों ये जो फिल्म है ये एक शानदार तरीके से शुरू होती है, यानी कि शुरू हो जाती है Chamkila के मर्डर से और फिर फ्लैशबैक के टुकड़ों टुकड़ों में हम Chamkila की कहानी देखते हैं। और हम ये भी देखते हैं कि Chamkila के लिए गायन जो है वो एक पैशन भी था, वो अपनी आइडेंटिटी का एक संघर्ष था, वो अपनी जाति की रूढ़ी से बाहर निकलने का भी एक संघर्ष था। और बहुत सारे लोग थे जो Chamkila की के विरोधी भी थे और इसमें जातिवाद का भी एंगल हो सकता है, उसकी हत्या में टेररिज्म का भी एंगल हो सकता है। हालांकि उनकी हत्या की कभी पूरी जांच हुई ही नहीं।
और दोस्तों ये फिल्म एक शानदार फिल्म है, एक अच्छी कहानी तो है ही, एक अच्छे ढंग से इसको प्रेजेंट किया गया है। Imtiaz Ali का जो डायरेक्शन है वो कमाल का है और ऐसा लगता है जैसे उन्होंने दिल और दिमाग दोनों का इस्तेमाल किया है इस फिल्म को बनाने में और ये फिल्म आपके दिलों तक पहुंचती है। Chamkila के गाने बीच-बीच में आते रहते हैं, वो कमाल के हैं। और यहाँ जिस तरह से पंजाब को प्रेजेंट किया गया, नाइनटीन एटीज़ के पंजाब को, वो भी बहुत ही ऑथेंटिक तरीके से दिखाया गया है। तो सारी चीज़ें मिल करके एक बढ़िया एटमॉस्फेयर क्रिएट करती हैं। ये फिल्म देखने में आपको बहुत ही मज़ा आता है। इसके अलावा यहाँ जो परफॉर्मेंसेज हैं वो कमाल की हैं। Daljeet Dosanjh है यहाँ और उन्होंने जिस तरह से Chamkila के कैरेक्टर को पर्दे पे उतारा है वो कमाल का है, वो बेहतरीन है। उनकी बेहतरीन अदायगी अदाकारी की कभी चर्चा होगी तो आप इसकी चर्चा कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ देखिए फिल्म जो है वो रियलिस्टिक अप्रोच के साथ चलती रहती है और बीच-बीच में कुछ रियल फुटेज, कुछ इस तरह की तस्वीर पुरानी जब सामने आती है तो फिर वो देखना भी अलग ही मज़ा है। Parineeti Chopra एक महत्वपूर्ण किरदार यहाँ निभा रही हैं और बहुत अच्छे ढंग से उन्होंने इसको निभाया है। और इसके साथ ही दोस्तों आपको जो यहाँ दूसरे कलाकार दिखते हैं वो सब कमाल के दिखते हैं, चाहे वो अंजुम बत्रा हो या तुषार दत्त हो या दूसरे भी कलाकार हों, तो सबने यहाँ काम भी अच्छा किया है और यहाँ कास्टिंग भी ज़बरदस्त है। जो भी कलाकार रखे गए हैं वो सब इस फिल्म के किरदारों के हिसाब से सूट करते हैं। और इसके अलावा दोस्तों ये जो फिल्म है ये एक म्यूज़िकल मज़ा है। देखिए यहाँ Chamkila के गाने तो बीच-बीच में चलते ही रहते हैं, जो फिल्म के अपने गाने हैं वो भी कमाल के हैं, चाहे अरिजीत सिंह की आवाज़ में आखिरी का कोई गाना हो या A R Rehman की आवाज़ हमको सुनाई देती है। तो यहाँ जो म्यूज़िक का डिपार्टमेंट है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही कमाल का है। और इस फिल्म का म्यूज़िक और फिल्म में इस्तेमाल किया गया म्यूज़िक वो सारा ही अच्छा आपको लगता है। तो दोस्तों ये जो फिल्म है ये एक बेहतरीन फिल्म कही जा सकती है, एक मास्टरपीस कही जा सकती है, जिसमें राइटिंग अच्छी है, रिसर्च अच्छी है, डायरेक्शन है, म्यूज़िक है, एक्टिंग है और जिस तरह के एडिटिंग की गई है वो सब ही बेहतरीन है। लेकिन हाँ, इस फिल्म को देखते हुए एक चीज़ आपको थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है कि जब भी यहाँ Chamkila के गाने आते हैं तो उसका तर्जुमा आपको स्क्रीन पे दिखता है, वो इंग्लिश में है, हालांकि मतलब हिंदी में लिखा गया है, बस उसकी जो लिपि है वो इंग्लिश है। तो आप उसको पढ़ने की कोशिश ना करें, क्योंकि आप जब उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपका रिदम बिगड़ेगा। और दूसरा, यहाँ बहुत ज़्यादा पंजाबी का इस्तेमाल है, तो जो लोग इतनी नहीं जानते पंजाबी उनको थोड़ी मुश्किल हो सकती है। लेकिन ओवरऑल ये एक बेहतरीन फिल्म है, मैं तो कहूँगा आप इसको ज़रूर ही देखिए। हालांकि फैमिली के साथ देखने में यह थोड़ी ऑकवर्ड हो सकती है कि जिस तरह के लिरिक्स इसमें है या कुछ चीज़ें ऐसी है, लेकिन एक अच्छी फिल्म ज़रूर है ये। और मुझे तो लगता है कि जिस तरह की ये फिल्म है इसको सिनेमा घरों में रिलीज़ करना चाहिए था। बड़े पैमाने पर अगर ये रिलीज़ होती तो ये और भी सफलता हासिल कर सकती थी, लेकिन अभी Netflix पे है तो आप ज़रूर ही देखिएगा। और दोस्तों मुझे ये फिल्म बहुत ही अच्छी लगी है, तो मेरी रेटिंग है पाँच में से चार की। तो दोस्तों आज बस इतनी ही बात। आपको ये Review कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आपने अगर ये फिल्म देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।